नमस्कार, Chanakya IAS Academy में आपका स्वागत है। हाल ही में नेटफ्लिक्स पर एक सीरीज जारी हुआ और ये सीरीज का नाम है Madoff the monster of Wall Street. आपको पता है कि यह जो सीरीज है आखिर यह किस पर आधारित है? तो यह आधारित है बर्नी मैडॉफ पर। बर्नी मैडॉफ ने अभी तक इतिहास का सबसे बड़ा पॉन्जी स्कीम किया है। यह इतना बड़ा पॉन्जी स्कीम घोटाला था जिसके कारण उनको 150 साल की जेल हुई थी। और ये जो पॉन्जी स्कीम स्कैंडल है, इस स्कैंडल को सामने लाया था किन्होंने? उस व्यक्ति का नाम है हैरी मार्कोपोलस, जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। Harry Markopolos United States of America या अमेरिका के फॉरेंसिक अकाउंटिंग और फ्रॉड इन्वेस्टिगेटर थे, मतलब फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन से जुड़े हुए थे। उन्होंने ही इनके इस स्कैम को सामने लाया। अब आप ये सोच रहे होंगे कि आखिर हम इनकी बात क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ये वीडियो तो अदानी से संबंधित है। तो यहां पर मामला ये है कि जब इस तरह के कोई व्यक्ति होते हैं तो इनके प्रशंसक होते हैं जो उसी क्षेत्र से संबंधित होते हैं। तो इन्हीं का एक प्रशंसक है जो इनके साथ काम भी कर चुका है। उस व्यक्ति का नाम है जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, nathan anderson. जी हां, हम यहां किसकी बात करें? Nathan Anderson. ये वही nathan anderson है जिन्होंने Hindenburg research को स्थापित किया 2017 में। Hindenburg research New York City स्थित एक रिसर्च संस्थान है जिसका मुख्य उद्देश्य है कॉरपोरेट फ्रॉड को सामने लाना। तो अब हम आ गए मुख्य मुद्दे पर, मतलब ये कि अब हम आ रहे हैं अदानी से संबंधित मुद्दे पर, जिसमें कि Hindenburg research ने अदानी पर कुछ आरोप लगाए हैं। आइए एक एक कर उस आरोप को देखते हैं। बात करते हैं सबसे पहले पहले आरोप की, तो विस्तार से देखिए। Hindenburg research ने जो रिपोर्ट जारी की है, जरा उसके टाइटल को देखिए। टाइटल क्या है? टाइटल का नाम है Adani Group, how the world's third richest man is pulling the largest con in corporate history. ये इसका टाइटल है। और इस पर जो आरोप लगा है वो आरोप देखिए क्या क्या है। पहला कि accounting fraud, मतलब ये कि कंपनी से संबंधित जो अकाउंटिंग है उसमें घालमेल है, पहली बात। दूसरी बात कि अडानी स्टॉक मैनिपुलेशन करते हैं, मतलब अपनी कंपनी के स्टॉक को वो मैनिपुलेट करवाते हैं। और तीसरी बात यहां पर यह है कि मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं, इसका मतलब यहां पर यह है कि ब्लैक मनी को व्हाइट मनी करते हैं। अब यहां पर यह है कि आखिर अदानी कैसे स्टॉक को मैनिपुलेट करते हैं। तो जो stock market के एक्सपर्ट हैं उनका यह कहना है कि अदानी के ग्रुप के जो शेयर हैं वो शेयर ओवर वैल्यूड है। आखिर क्या मतलब होता है ओवर वैल्यूड का? ओवर वैल्यूड का मतलब यहां पर यह होता है कि जब एक कंपनी का शेयर होता है, उस शेयर का अपना एक रेशियो होता है प्रॉफिट के अगेंस्ट में, जिसको हम बोलते हैं प्रॉफिट अर्न रेशियो।
अब यहां पर यह बात कही जा रही है कि जो अदानी के शेयर की वैल्यू है वो उनके प्रॉफिट अर्निंग जो रेशियो है उससे काफी ज्यादा है। तो अब इसका मतलब यहां पर क्या हो गया कि एक्चुअल में जितने शेयर की वैल्यू होनी चाहिए उससे कई गुना ज्यादा अदानी के शेयर की वैल्यू है, जो कि शेयर के मामले में एक मैनिपुलेशन है। देखें दूसरी बात, यहां जो दूसरा आरोप लगा है वो दूसरा आरोप यह है कि राउंड ट्रिपिंग करते हैं। राउंड ट्रिपिंग का मतलब यहां पर क्या है कि अगर इकोनॉमिक्स के टर्म में हम राउंड ट्रिपिंग की बात करें तो राउंड ट्रिपिंग का मतलब होता है कि ब्लैक मनी को व्हाइट मनी में बताना। तो Hindenburg research में उन्होंने एक स्ट्रक्चर दिया कि कैसे Adani Group जो ब्लैक मनी है उसको व्हाइट मनी करते हैं। वो देखिए, वो इस तरीके से कि विनोद अदानी, आखिर विनोद अदानी है कौन? तो विनोद अदानी Gautam Adani के बड़े भाई हैं। तो विनोद अदानी ये क्या करते हैं कि Adani family private offshore trust and companies, इसको वो देते हैं कैश। और फिर ये कैश कहां जाता है? ये कैश जाता है Mauritius funds and shell entities को। फिर वहां से ये पैसे कहां आते हैं? फिर वहां से ये पैसे आते हैं Adani Group लिस्टेड कंपनी में, मतलब investment and trading Adani group stock यहां से इसमें आया। और फिर यहां से पैसे कहां चले जाते हैं? यहां से पैसे चले जाते हैं अदानी लिस्टेड कंपनी से। तो इस प्रकार ये प्रोसेस दिखाया जा रहा है। और ये जो प्रोसेस है, ये प्रोसेस क्या दिखा रहा है कि कैसे ब्लैक मनी घूमकर मॉरिशस से आते हुए यहां पर क्या हो रही है, वो एक व्हाइट मनी में कन्वर्ट हो रहा है। अब एक बात और भी कही जा रही है कि जो ये ब्लैक मनी है ये केवल इनके पैसे नहीं है, मतलब ताज्जुब वाली बात है, इनके पैसे नहीं है, बल्कि इसमें वो भी पैसे शामिल है जो Adani Group ने ऋण में लिए हैं। और ऋण का मतलब कि कितना ऋण, तो 27 बिलियन डॉलर का ऋण। और उसमें चौंकाने वाले तथ्य यह है कि उस 27 बिलियन डॉलर में 40% जो ऋण है वो एसबीआई से लिया गया है। इसलिए यह देखा गया कि जिस दिन अदानी के शेयर नीचे गए थे उस दिन एसबीआई के भी शेयर नीचे गए थे। साथ ही साथ एलआईसी के भी द्वारा दिए गए ऋण इसमें शामिल है। बात करते हैं तीसरे आरोप की। तीसरा आरोप क्या है? वह आरोप है इनके अकाउंटिंग से संबंधित फ्रॉड की। वो क्या है? वो जो आप सामने यहां पर देख रहे हैं कि यहां पर चार लोग आप देख रहे हैं, ये चारों व्यक्ति सीए हैं और इनका अपना एक फर्म है, मतलब चारों की पार्टनरशिप का अपना एक फर्म है। और फिर इसके अंदर 10 से 11 जो एम्प्लॉय हैं वो काम करते हैं और सब मिलकर अदानी ग्रुप्स की अकाउंटिंग करते हैं। ये ताज्जुब वाली बात है। ताज्जुब वाली बात इसलिए है कि अगर आप एक किसी ग्रुप को ले तो उसके अंदर कई सौ सब्सिडियरी कंपनी है। तो मतलब यहां पर यह है कि Adani Group जिसके अंदर 7 कंपनियां हैं उसकी ऑडिटिंग केवल ये 4 पार्टनर और कुछ एम्प्लॉय के द्वारा किया जा रहा है, जो अपने आप में चौंकाने वाली बात है। क्यों? इसलिए क्योंकि यहां पर यह बात कही जा रही है कि दो अदानी इंटरप्राइजेस और अदानी टोटल गैस, इनका जो एनुअल ऑडिट किया गया है, एनुअल ऑडिट करने वालों की उम्र कितनी है? 23 साल, और 24 साल। तो मतलब आप सोचिए जरा कि एक छोटे से उम्र में, ठीक है ये बात अलग है कि प्रतिभा होती है, लेकिन यहां ताज्जुब वाली बात है कि मात्र 23 साल और 24 साल का एक व्यक्ति इतने बड़े फर्म की आखिर अकाउंटिंग कैसे कर सकता है। और एक ताज्जुब वाली बात है कि Hindenburg research ने यहां तक कि ऑफिस जो दिख रहा है आपको स्क्रीन पर, ये ऑफिस भी शो किया है कि अदानी, ये जो दिख रहा है आपको ये क्या है, ये जो ऑडिटिंग करने वाली इनकी जो फर्म है उसका ये ऑफिस है। तो ताज्जुब ये है कि इतनी बड़ी कंपनी का जो फर्म है जो इनके रिकॉर्ड को रखता है, क्या वो इस स्थिति में रिकॉर्ड रखना कभी भी सुरक्षित माना जाएगा? वो सुरक्षित नहीं माना जाएगा। मतलब ये कि ये भी खाना पूर्ति है, अकाउंटिंग की क्या है वो खाना पूर्ति है। अब यहां पर यह है कि जब इतने आरोप लगे हैं, 88 सवालों का एक आरोप लगा Adani Group पर, तो अदानी इसको रिप्लाई करेंगे कि नहीं करेंगे? बेशक अदानी इसको रिप्लाई करेंगे। और जो रिप्लाई किया गया वो 413 पेज का रिप्लाई है। उसमें क्या क्या बात कही गई वो देखिए। पहली बात तो यहां पर यह बात कही गई है, जो Adani Group ने रिप्लाई किया उसमें ये कि जो Hindenburg का रिपोर्ट है वो काफी सेलेक्टिव है, मतलब चयनित है और मैनिपुलेटिव है। मतलब यहां पर यह है कि जो सही बात है वो बात नहीं रखी गई है, बातों को घुमाया गया है ताकि Adani Group के अगेंस्ट में एक नकारात्मक धारणा बन सके बिजनेस ग्रुप में। और दूसरी बात यहां पर उन्होंने यह भी बात कही है कि जो Adani Group के अगेंस्ट में बातें कही जा रही है उसका मकसद यह नहीं कि कॉर्पोरेट फ्रॉड को सामने लाना है, बल्कि मार्केट में मौजूद जो शॉर्ट सेलर है उनको फायदा पहुंचाना है। अब ये शॉर्ट सेलर या short selling क्या होती है उसकी बाद में हम चर्चा कर लेंगे। पहले हम यहां पर ये देखते हैं कि ये कह क्या रहे हैं। इनका ये कहना है कि जो बाजार में शॉर्ट सेलर है उनको फायदा पहुंचाना है। और उसका उन्होंने ये बात की कि जो 88 क्वेश्चंस रखे गए हैं Adani Group पर, Adani Group से संबंधित जो 88 प्रश्न रखे गए हैं, अगर हम उन प्रश्नों की बात करें तो वो कहीं से भी निष्पक्ष नहीं है, वो कहीं से भी एक स्वतंत्र पत्रकारिता के आधार पर नहीं है। और अंतिम में इन्होंने ये बात कही है कि Adani Group जो लार्जेस्ट एफपीओ मतलब फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर, इसका मतलब यहां पर यह है कि एक कंपनी जब शेयर मार्केट में लिस्टिंग होती है उसकी, जब वो पहली बार अपने शेयर को लाता है तो उसको बोलते हैं इनिशियल पब्लिक ऑफर। और जब एक कंपनी ऑलरेडी लिस्टेड हो जाती है शेयर मार्केट में और उसके बाद फिर जब दोबारा शेयर लाता है उसको बोलते हैं फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर। तो जो Adani group follow on public offer को लाने वाली थी उसके अगेंस्ट में ये रिपोर्ट लाई गई है। अब यहां पर अगला सवाल यह है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या कहती है। तो देखिए भारत सरकार क्या कह रही है। भारत सरकार यह कहती है कि ये एक पर्टिकुलर कंपनी का मैटर है, इंडिविजुअल कंपनी का मैटर है, इसलिए इस पर सरकार का कोई भी अपना वक्तव्य, कोई भी अपना स्टेटमेंट नहीं होगा। वो इसलिए क्योंकि जो इकोनॉमिक अफेयर्स सेक्रेटरी हैं अजय सेठ, उन्होंने साफ ये बात कही है कि ये पर्टिकुलर कंपनी से रिलेटेड इशू है। उसके अलावा जो हमारे चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर हैं वी अनंता नागेश्वरन, उन्होंने इस पर कमेंट करने से ही इनकार कर दिया।
अब बात करते हैं Hindenburg research की क्रेडिबिलिटी पर कि क्या Hindenburg research के द्वारा ये जो कॉर्पोरेट फ्रॉड से संबंधित जो रिपोर्ट लाई जा रही है 2017 से लेकर अब तक, उसमें कितनी सत्यता है। तो हम एक एक एग्जाम्पल लेते हैं और वो एग्जाम्पल है किससे संबंधित, वो एग्जाम्पल है निकोला कंपनी से संबंधित। निकोला अमेरिका स्थित या यूएस बेस्ड एक कंपनी है जो इलेक्ट्रिक ट्रक का निर्माण करती है। ये इनोवेटिव आइडियाज लेकर आती है और इनोवेटिव ट्रक की बात करती है जो कि हाइड्रोजन जो फ्यूल होता है उस पर चलने वाली ट्रक की बात ये करते हैं। अब क्या हुआ कि इन्होंने एक डेमो दिखाया, उस डेमो में इन्होंने ये बात की कि हम एक नई तकनीक पर आधारित एक ट्रक को ला रहे हैं। जब इन्होंने ये डेमो दिया, इस डेमो के कारण क्या हुआ कि निकोला के शेयर के दाम शेयर मार्केट में काफी बढ़ गए। अब Hindenburg ने क्या किया कि पूरे तौर से निकोला के इस डेमो का उन्होंने रिसर्च करना स्टार्ट किया। रिसर्च इस हद तक गया कि जिस स्थान पर इन्होंने डेमो दिया था वहां तक वो पहुंच गए और बाद में जब रिसर्च पब्लिश हुआ तो उन्होंने ये बात साफ कही कि निकोला यह जो कंपनी है वो झूठ बोल रही है और इस तरह का कोई भी इनोवेशन उसका नहीं है। इवन वो उस स्थल पर जाकर भी जो उन्होंने जितने काम किए थे उसकी भी सारे सारे एविडेंस उन्होंने लोगों के सामने रख दिए। क्या परिणाम हुआ? परिणाम ये हुआ कि जिस निकोला के एक शेयर की कीमत बासठ रुपए थी, महज कुछ ही समय के बाद उसकी कीमत दो रुपए प्रति शेयर हो गई और इसमें सत्यता भी थी। इसके अलावा ऐसे कई उदाहरण मौजूद हैं। मतलब अगर आप जो Hindenburg research की अगर साइट पर जाएं तो आपको दस से ज्यादा ऐसे कंपनियों के केसेस मिलेंगे जो Hindenburg research से प्रभावित हुए हैं और उनके शेयर की वैल्यू काफी गिरी है क्योंकि वो रिसर्च पुख्ता सबूत के साथ मौजूद थे। तो मतलब ये कि क्रेडिबिलिटी इनकी है, हाँ ये कि हंड्रेड परसेंट नहीं है, सत्तर प्रतिशत के आसपास इनकी क्रेडिबिलिटी होती है। अगर हम दूसरी तरफ बात करें अदानी की, तो अब यहां पर यह कि क्या अदानी के ऊपर जो आरोप लगाया है Hindenburg ने, तो उसमें कितनी सत्यता होगी। देखिए, ऐसा नहीं है कि जो Adani Group है वो दूध के धुले हैं, वो इसलिए क्योंकि एक स्कैम आता है केतन पारेख स्कैम। केतन पारेख स्कैम की कहानी यहां पर यह कि उन्नीस सौ अंठानवे से दो हज़ार दो तीन के बीच में शेयर मार्केट में केतन पारेख ने शेयर को मैनिपुलेट किया था और उसमें कुछ शेयरों के दाम काफी बढ़े थे और वो कुल शेयर थे दस, इसलिए उसे केटीएन टेन शेयर भी कहा जाता है, उसका नाम है के टेन शेयर। अब यहां पर यह कि उस दस शेयर में से जो एक शेयर था वो शेयर किसका था? अदानी एक्सपोर्ट का था। जी, अदानी एक्सपोर्ट के जो शेयर थे वो उन्नीस सौ निन्यानवे में, मतलब नाइनटीन नाइंटी नाइन में यह देखा गया कि महज छह महीने में शेयर की जो वैल्यू थी, मतलब पर शेयर जो वैल्यू थी, वह लगभग पांच सौ रुपए से बढ़ते हुए तेरह सौ रुपए पहुंच गया। और जब यह बात सामने आई तो सेबी ने क्या किया कि सेबी ने Adani Group के जितनी भी कंपनी है उनको सिक्योरिटीज मार्केट में ट्रेड करने से बैन कर दिया, उसको रोक दिया। मामला आगे तक और बढ़ा और बाद में सेबी ने 70 से 80 लाख रुपए का जुर्माना दिया। बाद में सेबी ने 70 से 80 लाख का जुर्माना Adani Group पर लगाया। अब यह कि इससे संबंधित क्या ये मामले भी चल रहे हैं कि नहीं चल रहे हैं, तो इससे संबंधित मामले आज भी चल रहे हैं, यह केस आज भी ओपन है। तो कुल मिलाकर बात यहां पर यह है कि Adani Group दूध का धुला नहीं है, यहां पर यह बात निकल कर आ रही है। अब हम बात करते हैं कि क्या Hindenburg Research की अगर बात करें या Hindenburg से संबंधित जो एक व्यक्ति है nathan anderson की हम बात करें, तो क्या वाकई में उनका मकसद केवल कॉर्पोरेट फ्रॉड को सामने लाना है? तो शेयर मार्केट के एक्सपर्ट कहते हैं कि ऐसा नहीं है। जो nathan anderson है वह activist नहीं है, वह एक अपॉर्चुनिस्ट है। वो कैसे? वो इस तरीके से, क्योंकि जब निकोला का मामला आया था तो यह देखा गया कि उसके मामले को एक्सपोज करने से पहले नेथन ने निकोला के शेयर को शॉर्ट कर लिया था और उसके बाद जब निकोला के शेयर नीचे गए फिर उस शेयर को उन्होंने बेच दिया। इससे उनको करोड़ों रुपए का मुनाफा हुआ था, करोड़ों रुपए का लाभ हुआ था। ये जो nathan anderson ने किया उसी को हम क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं short selling. अब हम बात करते हैं कि आखिर short selling होता क्या है। देखिए, अमूमन शेयर मार्केट में अगर लाभ कमाना हो तो लाभ कमाने के लिए हम क्या करते हैं, हम एक शेयर को खरीदते हैं और फिर हम तब तक रुकते हैं जब तक कि उस शेयर का जो वैल्यू है वो हमारे खरीद मूल्य से ज़्यादा ना हो जाए, और जब खरीद मूल्य से ज़्यादा होता है फिर हम उस शेयर को क्या करते हैं, बेच देते हैं, और ये बीच का जो अंतर है, जो आर्बिट्रेज है, वह हमारा मुनाफा होता है। यह है शेयर मार्केट की सामान्य प्रक्रिया। लेकिन ठीक इससे उलट जब हम short selling की बात करते हैं, short selling उल्टा चलता है। मतलब ये कि पहले हम शेयर को बेचते हैं और फिर हम शेयर को खरीदते हैं, और इसी में होता है हमारा फायदा। वो कैसे, उसे सुनिए। क्या होता है कि शेयर मार्केट में जैसे एक व्यक्ति है, एक इन्वेस्टर है, वो क्या करता है कि वह ब्रोकर से कुछ शेयर को उधार लेता है। तो चलिए हम ऐसे मानते हैं कि एक शेयर की कीमत कितनी है, पचास डॉलर, और वह व्यक्ति क्या करता है कि हजार शेयर वह उधार में लेता है, उधार में ले लिया, ठीक है। उसके बाद वो क्या करता है कि उस हजार शेयर को वह बेच देता है, उसने बेच दिया। अब आप देखिए, बेचने का मतलब क्या है कि इसके पास कितने आ गए, इसके पास आ गया पचास हजार डॉलर, यह अंतर हो गया। अब वह क्या सोच रहा है कि मूल्य बढ़ेंगे घटेंगे, मूल्य घटेगा। अब जो एक नई स्थिति होती है उसमें इसी शेयर का मूल्य घटकर कितना हो जाता है, पच्चीस डॉलर प्रति शेयर। अब वो व्यक्ति क्या करेगा कि फिर हजार शेयर मार्केट से खरीदेगा और उसने जिससे उधार लिया है उसे वह शेयर बेच देगा। देखिए अंतर कितने का है, यहां पचास हजार डॉलर उसने बेचकर कमाए और फिर जो पच्चीस डॉलर में खरीदता है उसकी कीमत कितनी होती है, पच्चीस हजार डॉलर। इसका मतलब है कि short selling से उसे कितने का फायदा हो रहा है, उसे हो रहा है पच्चीस हजार डॉलर का फायदा। nathan anderson का यही काम है, short selling. और यह बात इसलिए भी कही जाती है क्योंकि nathan anderson की Hindenburg research की जितनी रिपोर्ट आज तक आई है वो सारी की सारी रिपोर्ट लिस्टेड कंपनी की आई है, किसी भी प्राइवेट कंपनी की नहीं आई है जो शेयर मार्केट में लिस्टेड नहीं है। तो अब यहां पर एक बात यह भी उठती है कि क्या nathan anderson का उद्देश्य वाकई में कॉर्पोरेट फ्रॉड को सामने लाना है या उसके साथ ही साथ short selling कर कर करोड़ रुपए कमाने भी हैं। अब एक रोचक तथ्य, रोचक तथ्य यह है कि जो हम ये देखते हैं Hindenburg, आखिर नाम उन्होंने कैसे सोचा, तो उसकी कहानी यहां पर यह है कि 1937 में एक जर्मन एयरबस था जिसका नाम था Hindenburg, और वो Hindenburg में 100 लोग सवार थे और हाइड्रोजन ईंधन से चलने वाला वह एक एयरबस था। और क्या हुआ कि एक समय के बाद उसमें आग लग गई और उसमें लगभग 34-35 लोग मारे गए। एक इस, और इसको नाम दिया गया Hindenburg डिजास्टर। अब Hindenburg डिजास्टर के बारे में यह बात कही जाती है कि ये मैन मेड डिजास्टर था। क्यों? क्योंकि ठीक इससे पहले इस तरह की कई घटनाएं हो चुकी थी। इसका मतलब है कि अगली घटनाएं जो ये हुई है Hindenburg डिजास्टर, ये नहीं हो सकती थी अगर व्यक्ति ये चाह लेता तो, क्योंकि इससे पहले इस तरह के कई उदाहरण मौजूद थे। तो nathan anderson का यह मामला है कि जो कॉर्पोरेट फ्रॉड होते हैं वो कॉर्पोरेट फ्रॉड इसलिए होते हैं क्योंकि एक कंपनी जो लगातार अपनी एक्टिविटी में नकारात्मक रहती है, नेगेटिव रहती है, उसके बावजूद भी इन्वेस्टर्स उसको प्रॉफिट देने की कोशिश में लगे रहते हैं। इसी से होता है कॉर्पोरेट फ्रॉड। और उसी कॉर्पोरेट फ्रॉड को सामने लाना है किसके द्वारा, Hindenburg research के द्वारा, जो काम किया गया है और कर रहे हैं nathan anderson 2017 से। तो इस प्रकार इस वीडियो में हमने Adani Group पर nathan anderson की Hindenburg Research के द्वारा जो आरोप लगाए गए हैं उसकी हमने एक एक कर व्याख्या की, उसके हमने सभी पहलुओं को देखा। इसके साथ ही इस वीडियो को हम ये समाप्त करते हैं। मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.